Jai Hind Mitron. तो प्रीवियस पांच लेक्चर्स में हम लोगों ने Indian Physical Geography को पूरी तरीके से कंप्लीट कर लिया। हमने बेसिक इंट्रोडक्शन को कवर किया, northern and north east mountains cover किए, उसके बाद हमने प्लेन्स को कवर किया, प्लेन्स के बाद हमने पेनिनसुलर प्लेटू को भी कवर किया, है ना। और फिर उसके बाद में हमने डेजर्ट, कोस्टल प्लेन्स और फिर सबसे लास्ट में आइलैंड्स ऑफ इंडिया को भी कवर किया। अब सवाल ये उठता है कि भाई Indian Physical Geography से किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ये एग्जैक्टली हमें पता होना चाहिए, क्योंकि अगर हमें यही नहीं पता होगा कि भाई किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं तो फिर हम आ, इस पूरे टॉपिक को पढ़ेंगे कैसे। हम मतलब एक थ्योरी तो समझ लेते हैं इसकी, हमने थ्योरी पढ़ ली, समझ ली, लेकिन देखो एक बात आपको याद रखनी है कि यूपीएससी का सिलेबस, खासकर CDS, CAPF, इन एग्जाम्स के लिए यूपीएससी का जो सिलेबस होता है वो काफ़ी वास्ट होता है। आप पूरा याद नहीं कर सकते। अगर आप सोच रहे हैं कि आप सारी फैक्ट्स याद कर लें, सारी चीज़ें याद कर लें, तो वो याद नहीं होता। हम क्या कर सकते हैं, हम मैक्सिमम रेलेवेंस डेवलप करते हैं, यानी कि हम थ्योरी पढ़ते हैं, थ्योरी पढ़ने के साथ साथ हम क्वेश्चन सॉल्विंग भी करते हैं, और जब इन दोनों को हम कपल करते हैं, यानी कि इन दोनों को जब हम साथ में जोड़ते हैं, पहले थ्योरी पढ़ी, फिर हमने क्वेश्चंस किए, फिर क्वेश्चंस को एनालाइज किया, तो ये पूरा प्रोसेस जब मल्टीपल टाइम्स करते हैं तो ये सारे फैक्ट्स, ये सारी चीज़ें हमारे दिमाग में बैठने लगती हैं। तो हमारे दिमाग में बैठने लगती है तो हमारे दिमाग के एक कोने में ये चीज़ें बैठ जाती हैं, और जब भी उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन सामने आती है, कोई भी क्वेश्चन हमारे सामने आता है, तो वही इन्फॉर्मेशन घूम के दिमाग के सामने आ जाती है। It requires a bit of practice, थोड़ा प्रैक्टिस देखो चाहिए हो, है ना। तो आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम इस लेक्चर में देखने वाले हैं कि भाई प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कौन कौन से इस टॉपिक से आए हैं और हम उनको डील करेंगे। 2017 से लेके 2023 तक के मैंने क्वेश्चंस उठाए हैं जो Indian Physical Geography से, हार्डकोर Indian Physical Geography से बिलोंग करते हैं, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस तो जब मैंने 2018 तक एग्जाम दिया था तो वहां के भी हैं, और बाकी फिर उसके बाद जो मैंने पढ़ाया है उसके क्वेश्चंस। तो वन बाय वन इन सारे क्वेश्चंस को हम देखना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अब देखो सबसे पहला क्वेश्चन आता है हमारे पास में, ये अभी रिसेंट CDS 2 2023 का ही है, ठीक है। डिक्रीजिंग ऑर्डर में सारे क्वेश्चंस आपको मिलते जाएंगे। अगर आप देखना चाहें तो फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को डाउनलोड कीजिए और वहां पर इन क्वेश्चंस को आप ढूंढ सकते हो। देखो मेहनत लगेगी भाई, अगर आप सोच रहे हो कि बस ऐसी इजीली तरीके से काम हो जाएगा तो वो नहीं होगा।
ठीक है, तो आपको क्या करना है, आपको मेहनत लगानी पड़ेगी, आपको टाइम देना पड़ेगा, आपको क्वेश्चंस को ढूंढना पड़ेगा, उनका एनालिसिस करना पड़ेगा, तभी जाके भाई देखो एग्जाम क्लियर होगा। ठीक है, तो चलो सबसे पहला क्वेश्चन है that which one among the following state capitals is closest to the equator. तो भाई सबसे पहले हमें पता है कि भाई इक्वेटर कहाँ पर है। इक्वेटर भाई ये डिजिग्नेटेड ग्लोब जीरो डिग्री पे है ना, जीरो डिग्री नॉर्थ या साउथ कुछ भी मान लीजिए। उसके रिस्पेक्ट में हमें इंडिया की पोजीशन पता होनी चाहिए कि इंडिया की पोजीशन कहाँ है। तो अगर इस मैप के बेसिस पे देखेंगे तो भाई यहाँ कहीं नीचे आपकी इक्वेटर पड़ती है, है ना, ये पॉइंट है यहाँ। तो मतलब इंडिया की जो सदर्न मोस्ट टिप है वो इक्वेटर के सबसे ज्यादा नजदीक है, है ना। तो भाई यहाँ पे हमें ये देखना है कि भाई कौन सी ऐसी कैपिटल है जो आपकी इक्वेटर से क्लोजेस्ट। अब आपके पास मल्टीपल ऑप्शन सामने नजर आते हैं, इन ऑप्शंस में से हमें चूज करना पड़ेगा कि भाई कौन सी आपकी कैपिटल है वो है। तो सबसे पहले आप स्टेट की बात कर लीजिए, आप स्टेट को देख लीजिए कि भाई कौन सा स्टेट ऐसा है जो इसके सबसे ज्यादा नजदीक आता है। तो ऑप्शंस देखें अगर हम, तो सबसे पहले मुंबई की बात करते हैं। मुंबई कहाँ लाई करता है भाई? मुंबई तो यहाँ कहीं लाई करता है, है ना। तो भाई ये ऑप्शन तो गया हमारा, ये सबसे क्लोजेस्ट नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि भाई सबसे क्लोजेस्ट नहीं है भाई, सीधी सी बात है। दूसरा हमारा ऑप्शन आता है भुवनेश्वर, ठीक है, सॉरी हैदराबाद को चलो चेक कर लेते हैं। हैदराबाद कहाँ लाई करता है भाई? हैदराबाद हमारा यहाँ कहीं लाई करता है, तो हैदराबाद भी ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है। तो बेसिकली हमारा ऑप्शन कौन सा हो सकता है जो हमें सबसे ज्यादा सुटेबल लग रहा है? देखो सबसे आपको लोकेशन सबसे पहले इनकी पता होनी चाहिए कि भाई कहाँ कहाँ पर लोकेशन होती है। लाइक हैदराबाद की अगर हम बात करें तो इसकी लोकेशन है सेवेंटी डिग्री नॉर्थ, ठीक है। भुवनेश्वर की बात करें तो थोड़ा और ऊपर चला जाता है, यानी कि ट्वेंटी डिग्री नॉर्थ पे चला जाता है, ठीक है। मुंबई आपका आता है नाइनटीन डिग्री नॉर्थ। अब इसमें सबसे ज्यादा जो क्लोजेस्ट ऑप्शन है that is Panaji, वो आपका फिफ्टीन डिग्री नॉर्थ पर लाई करता है यहाँ गोवा, ठीक है। तो it is the most closest state capitals to the equator. Next question, ये भी CDS 2 का ही है वही, इसमें पूछा गया है कि which one of the following passes is not located in Indian Himalayan region. Pass हम सबको पता है, है ना, पास, माउंटेन पासेस, दो बड़े बड़े माउंटेन्स, उनके बीच से निकलने वाला रास्ता जो दो जगहों को कनेक्ट करता है। तो भाई इसमें से कौन से ऐसे पासेस हैं जो इंडिया में लाए नहीं करते? क्या जोजिला इंडिया में लाए करता है? भाई बिल्कुल लाए करता है, जोजिला इंडिया में ही है, ठीक है। लिपुलेख ला, बिल्कुल भाई उत्तराखंड के पास में भाई हमारा लिपुलेख ला है, ठीक है। शिपकीला अगेन, हाँ भाई शिपकीला भी यही है।
लेकिन बोलन पास, क्या बोलन पास इंडिया में नहीं है भाई? बोलन पास जो है ये आपका अफगानिस्तान और पाकिस्तान के पास में ही, यानी कि पाकिस्तान में ही लाई करता है वैसे, लेकिन अफगानिस्तान के एरियाज को भी जोड़ता है। खैबर पास हो गया, ये कुछ आपके पुराने इलाके हैं जहाँ से जो इस्लामिक इन्वेडर्स हैं या फिर सेंट्रल एशिया के जो इन्वेडर्स हैं वो इंडिया में आया करते थे। वही Bolan pass is the correct. ठीक है, मैप देखना है भाई हमें, और कुछ नहीं करना है, बस मैप देखो, मैप को देखो समझ में आएगा भाई पीर पंजाल कहाँ है, बनिहाल पास कहाँ है, रोहतांग पास कहाँ है, नीति पास कहाँ है, ये सारे के सारे पास कहाँ है। पास इसको स्टडी करो, मैप को देखो, देखना पड़ेगा, एटलस उठा के सामने रखनी पड़ेगी। ऑक्सफोर्ड की एटलस उठा लो, ऑक्सफोर्ड की स्टूडेंट एटलस आती है, उसको अच्छे से एनालाइज करो। जब तक मैप आपके दिमाग में नहीं बैठेगा ना, जब तक विजुअल क्यूज आपके दिमाग में नहीं बैठेंगे ना, तब तक ये चीजें नहीं आएंगी समझ में। ज्योग्राफी मतलब मैप। अब नेक्स्ट आता है भाई, consider the following clues about a state of India. ऐसे क्वेश्चंस भी आते हैं कि भाई आपको कुछ टिपिकल कैरेक्टरिस्टिक्स दिए दिए जाते हैं किसी पर्टिकुलर स्टेट के बारे में, फिर आपसे पूछा जाता है कि भाई कौन सा स्टेट है। जैसे पहला स्टेटमेंट हो गया, it is known as land of red river and blue hill. तो भाई ये जो फ्रेज है ये कौन से स्टेट के लिए डिनोटेड है? सबसे पहली बात मैक्सिमम मेरे ख्याल से लोग जानते होंगे कि भाई ये असम के लिए बोला जाता है, land of red river and blue hill. चलो अगर हमें ये भी क्लियर नहीं है तो ठीक है, चलो हमने इसको कंसिडर नहीं किया, हमें टू और थ्री में से देखना है। तो भाई दूसरा contains three of the graphic divisions of India. हम ऑप्शंस के बेसिस भी देखते हैं। अगर हम कर्नाटक में देखेंगे तो क्या वहाँ तीन फिजियोग्राफिक डिवीजन देखने को मिलते हैं, यानी कि प्लेजू हमें दिखता है, ठीक है, हम कोस्टल एरियाज भी चलो कंसिडर कर सकते हैं एक तरीके से, लेकिन दो हो गए ये तो, है ना, उसका इफेक्ट तो पड़ जाएगा ना, तो भाई ये नहीं होगा। दूसरा आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश में भी ऐसा नहीं है, इवन छत्तीसगढ़ में भी ऐसा नहीं है। एकमात्र ऐसा हमारा स्टेट बचता है जिसको हम कहते हैं असम। यहाँ पर तीन फिजियोग्राफिक डिविजन्स देखने को मिल जाते हैं। कौन कौन से? अगर हम यहाँ बात करेंगे लोअर रीजन्स की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको क्या है, आपको हिल्स देखने को मिलेंगे, हिली एरिया मिलेगा। पर रीजन की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको माउंटेन्स देखने को मिलेंगे, है ना। और उसके बाद अगर हम इस एरिया की बात करते हैं यानी कि ब्रह्मपुत्र वैली की, जिसको असम वैली कहा जाता है, तो ये आपका मैदानी इलाका यानी कि प्लेन्स देखते हैं। तो सेकंड ऑप्शन आपका ऐसा है जिससे हमें पता चल जाता है कि असम है, लेकिन उसको कंक्रीट करने के लिए हम फर्स्ट ऑप्शन भी कंसिडर कर रहे हैं और थर्ड ऑप्शन भी कंसिडर कर रहे हैं कि भाई ये हमारी पूरी कंट्री का 2.39% एरिया कवर करता है। ठीक है, आपको जरूरी नहीं है कि तीन तीन पॉइंट पता होना जरूरी हो। अगर आप एक पॉइंट के बारे में भी श्योर हैं तो आप ऑप्शन क्या कर सकते हैं, you can go with the option.
चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि which of the following set of sets of states shares boundary with Telangana. Telangana के साथ में कौन कौन से स्टेट्स जो है वो बाउंड्री शेयर करते हैं? तो भाई सीधी सी बात है भाई, देखो कि हो सकता है मैप आपको वहाँ अवेलेबल ना हो, कोई क्वेश्चंस के थ्रू भी मैप अवेलेबल ना हो, जनरली आजकल मैप कम पूछे जाते हैं, लेकिन दिमाग में तो मैप फिट होना चाहिए ना। अगर आपने पूरा मैप को एनालाइज किया है, आपने ऑक्सफोर्ड की स्टूडेंट एटलस या जो भी एटलस आप यूज करते हो वो आपने बैठ के पढ़ी है, आपने इंडिया को अच्छे से एनालाइज किया है, तो आपको सारे स्टेट्स की पोजीशन पता होगी, है ना। तो हमें मान लीजिए याद भी नहीं है, हमें पता भी नहीं है भाई स्टेट्स की पोजीशन, तो हम एलिमिनेट करने की कोशिश करेंगे। एलिमिनेट कैसे करेंगे? लाइक सेकंड ऑप्शन को कंसिडर कीजिए। हमें नहीं पता छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, मध्य प्रदेश में से कौन, सॉरी ये कौन कौन से स्टेट्स तेलंगाना के साथ लगे हुए हैं, लेकिन हमें एक चीज सर्टेन है कि भाई मध्य प्रदेश जो है वो तेलंगाना के साथ में नहीं लगा हुआ, तो हमने बी ऑप्शन हटा दिया और सी ऑप्शन हटा दिया। अब ए और डी हमारे पास बचते हैं, यानी कि we are sure Maharashtra share करता है, बिल्कुल करता है बाउंड्री, आंध्र प्रदेश करता है, भाई आंध्र प्रदेश से तो तेलंगाना निकला ही हुआ है, ठीक है, ये भी सही है। अब तीसरा आता है कर्नाटक, तो भाई कर्नाटक भी हमें पता हुआ है, कर्नाटक भी जो है वो शेयर करता है बाउंड्री तेलंगाना के साथ। बात आ जाती है छत्तीसगढ़ और उड़ीसा की, तो छत्तीसगढ़ का तो भाई स्पेसिफिकली पता है, क्यों पता है? क्योंकि मेरे एक भैया है सीआरपीएफ में, ठीक है, तो कई बार क्या होता है उनकी जो फ्रीक्वेंट पेट्रोल्स वगैरह होती हैं नक्सल्स वगैरह को हंट करने के लिए, तो वो आपकी इस बॉर्डर में जाने लगती है, ठीक है। कई बार नक्सल्स यहाँ वारदात करते हैं और फिर तेलंगाना साइड चले आते हैं, ठीक है, महाराष्ट्र साइड चले जाते हैं, तो यहाँ बॉर्डर पे ऐसी एक्टिविटीज चलती रहती है, so I know about that. बाकी तो फिर मैं पढ़ाता हूँ तो पता ही है, ठीक है। तो उसके बाद महाराष्ट्र लगता है भाई तेलंगाना से, तो मैं महाराष्ट्र तो लगते लगता है। उड़ीसा और छत्तीसगढ़ की बात आ रही है तो छत्तीसगढ़ तो भाई क्लियरली है, लेकिन उड़ीसा जो है भाई वो नहीं लगता, उड़ीसा नहीं लगता, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपका हो गया गलत, option D is the correct. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सीडीएस, सीडीएस के सारे क्वेश्चन हैं कि रानी ने अपने दोस्तों को फ्लॉन्ट करते हुए बताया कि पिछले साल वो चार डिफरेंट लेक्स में बोटिंग करने के लिए गई। पहला है लोकटक, दूसरा है बारापानी, तीसरा है कोलेरू और चौथा है पुलीकट। अब हो सकता है कि आपको चारों लेक्स में से एक या दो लेक्स के बारे में पता हो, वैसे तो आपको सारे लेक्स के बारे में पता होना चाहिए, मेजर लेक्स इंडिया के कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले हम लोकटक लेक की बात करते हैं। तो देखो भाई लोकटक लेक जो है वो तो ब्रिगेडियर सौरभ शेखावत से काफी ज्यादा फेमस है, वैसे ही फेमस है, लेकिन डिफेंस एस्पिरेंट्स उनके नाम से जानते होंगे, उनका जो पैरा एसएफ का यहाँ पर ऑपरेशन हुआ था उसकी वजह से, है ना। तो लोकटक भाई हमें पता है कि वो मणिपुर को बिलोंग कर, तो सी और डी ऑप्शंस हमारे क्या हो गए, एलिमिनेट हो गए। अब उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट बारापानी की। तो हो सकता है कि बारापानी लेक के बारे में हमें ज्यादा आइडिया ना हो, तो फिर हम कौन से लेक की बात करेंगे, हम फिर देखते हैं कोलेरू लेक को। कोलेरू लेक जो है वो कहाँ लाएगा, तो कोलेरू लेक आपका लाई करता है आंध्र प्रदेश, ठीक है। तो भाई हमारा ऑप्शन क्या हो गया, बी सही हो गया। हमें दो ही पता है, हमें ज्यादा नहीं पता, तो हम दो चीजों का सर्टेन है। अब मान लीजिए हमें कोलेरू भी नहीं पता, तो भाई हमें पुलिकट तो पता ही होगा। पुलिकट कहाँ है? पुलिकट चेन्नई के नॉर्थ में है, तो पुलिकट आपका तमिलनाडु में आ गया। एक या दो चीजें आपको, दो चीजें क्लियर होनी चाहिए ऑप्शंस में से, है ना। और फिर ऑटोमेटिकली भाई हमें पता चल गया क्या ये कि भाई बारा पानी जो है वो आता है आपका मेघालय में, ठीक है, मेघालय में आता है आपका बारा पानी, ठीक। तो ऑप्शन हमारा हुआ सही बी। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं, बहुत सिंपल सा बेसिक सा क्वेश्चन है कि भाई ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो कौन कौन से कोस्टल और लैंडलॉक स्टेट से पास होती है। नॉर्मल क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इंडिया के कितने स्टेट्स के थ्रू पास होती है, है ना, ये भी क्वेश्चन आता है। लेकिन यहाँ उसको थोड़ा सा ट्विस्ट कर दिया गया भाई कितने कोस्टल स्टेट्स हैं और कितने लैंडलॉक स्टेट्स हैं। तो भाई यहाँ से अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले गुजरात से जाती है, ठीक है। गुजरात क्या है? गुजरात एक कोस्टल स्टेट है, ठीक है। फिर जाती है भाई यहाँ पर राजस्थान से, लैंडलॉक स्टेट है, चारों तरफ जमीन ही जमीन है। तीसरा फिर आता है भाई हमारा मध्य प्रदेश, ये भी लैंडलॉक स्टेट है, यहाँ भी आसपास जमीन ही जमीन है, कोई कोस्ट नहीं है। फिर भाई आपका छत्तीसगढ़ से भी पास होती है, तो भाई छत्तीसगढ़ में भी आपका लैंडलॉक ही स्टेट है। और फिर उसके बाद में आ जाता है आपका झारखंड, ये भी लैंडलॉक है, लेकिन वेस्ट बंगाल आपका जो है ये आपका कोस्टल आता है। तो भाई दो कोस्टल हो गए, यानी कि बी या सी में से आंसर होगा, डी हट गया और ए हट गया। अब उसके बाद में भाई आ जाता है भाई आपका त्रिपुरा और लास्ट में मिजोरम, ठीक है। तो ये भी आ जाते भाई हमारे। तो भाई यहाँ एक दो तीन चार पाँच छः, तो मतलब छह स्टेट्स हमारे जो हैं वो लैंडलॉक्ड हैं और पांच, ओ सॉरी दो स्टेट्स जो है हमारे वो कोस्टल है। तो simple answer. Next, which one among the following states has the longest extension in north to south direction? कि भाई नॉर्थ से लेके जब हम साउथ की तरफ मूव करते हैं तो कौन सा ऐसा स्टेट है जिसका लॉन्गेस्ट एक्सटेंशन हमें देखने को मिलता है। तो लॉन्गेस्ट एक्सटेंशन हम कैसे पता करते हैं? डिस्टेंस से पता करते हैं, वो भी पता करते हैं, और दूसरी चीज होती है भाई इसकी लेटीट्यूड की लेंथ की वजह से, है ना। लेटीट्यूड की जो लेंथ है उसकी वजह से हम क्या करते हैं, पता करते हैं किसका नॉर्थ टू साउथ एक्सटेंशन ज्यादा है। तो सबसे पहले अगर आप झारखंड को देखें तो भाई झारखंड जो है छत्तीसगढ़ के कंपैरिजन में तो भाई इतना ज्यादा नहीं है इसका लेटीट्यूड का एक्सटेंट, तो ये नहीं होगा, ठीक है। आप कंपेरेटिवली अगर तेलंगाना को देखना चाहें तो भाई तेलंगाना का भी नहीं है, उड़ीसा का जो है, उड़ीसा का भी अगर आप देखेंगे तो भाई नहीं है, वो क्या कर रहा है छत्तीसगढ़ के बराबर ही खत्म हो रहा है। वैसे अगर आप टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखना चाहें तो टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप लेटीट्यूड की एक्सटेंट देख सकते हैं, लेकिन यहाँ तो क्लियरली विजिबल है तो आपको उतना टेक्निकल जाने की जरूरत ही नहीं है। तो Chhattisgarh is the correct answer, जिसका नॉर्थ से लेके साउथ का एक्सटेंट जो है वो लॉन्गेस्ट है इन सारे स्टेट्स के अंदर।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है भाई हमारा, which of the following Indian states has the longest coast line. हम सबको पहली बात तो ये पता है कि इंडिया की कोस्ट लाइन गुजरात से स्टार्ट होती है और यहाँ वेस्ट बंगाल तक खत्म होती है। ये पूरा इतना ट्रेवल करने के बाद मैंने लेक्चर्स में आपको बताया था सात पाँच एक छः किलोमीटर की हमारी कोस्ट लाइन है पूरी, जिसमें से इकसठ सौ जो किलोमीटर है वो हमारी मेनलैंड की है और बाकी की जो है वो हमारे आइलैंड्स की कोस्ट लाइन को काउंट करते हैं। तो भाई इन स्टेट्स में से सबसे बड़ी कोस्ट लाइन किसकी है? अगर हम इस टेबल को देखें तो गुजरात की सबसे ज्यादा बड़ी है, एक हजार दो सौ चौदह किलोमीटर की जो कोस्ट लाइन है वो हमारी पूरे गुजरात की है। उसके बाद सेकंड रैंकिंग आ जाती है भाई हमारी आंध्र प्रदेश, थर्ड आ जाता है तमिलनाडु, चौथा आ जाता है महाराष्ट्र, पांचवा आ जाता है केरला, छठवां उड़ीसा, सातवां कर्नाटक एंड ऑल। क्लियर है? छोटे छोटे क्वेश्चन है, ज्यादा बड़ी चीजें नहीं है भाई। आईपीजी से आपके बेसिक क्वेश्चन आते हैं, बेसिक फैक्चुअल क्वेश्चन आते हैं, और लेकिन हम उनमें गलती कर देते हैं क्योंकि हमने पढ़ाई नहीं की होती। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन जो काफी बार रिपीट हुआ है, बार बार रिपीट हुआ है, मतलब हर साल में एक बार तो क्वेश्चन आ ही जाता है कि भाई टेन डिग्री चैनल कहाँ पर पाया जाता है। टेन डिग्री चैनल यानी कि टेन डिग्री लेटीट्यूड की बात कर रहे हैं हम, टेन डिग्री लेटीट्यूड की बात कर रहे हैं। ये आपका इलेवन डिग्री चैनल हो गया, इसके जस्ट नीचे आता है टेन डिग्री चैनल। तो ये बेसिकली कहाँ पाया जाता है? टेन डिग्री चैनल पाया जाता है लिटिल अंडमान और कार निकोबार के बीच में, यानी कि लिटिल अंडमान और कार निकोबार को ये सेपरेट करता है। क्लियर आंसर है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, माउंट थ्विलर की बात करते हैं। ये क्वेश्चन भी एक आध साल के अंदर आ ही जाता है कि भाई माउंट थ्विलर जो है सिक्स फोर्टी टू मीटर एक इंपॉर्टेंट माउंटेन पीक है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स की। तो ये बेसिकली कहाँ पर सिचुएटेड है? ये पूरा अंडमान एंड निकोबार आइलैंड का द्वीप समूह है। इसमें अगर हम देखेंगे तो भाई इसमें आ जाते हैं हमारा ग्रेट निकोबार आइलैंड, है ना। ये निकोबार आइलैंड्स की बात कर रहे हैं, यानी कि ग्रेट निकोबार की बात कर रहे हैं। तो ग्रेट निकोबार जो है यहीं पर हमारी माउंट थ्विलर जो है वो लोकेटेड है, ठीक है। Mount Thuillier is situated on Great Nicobar. Next, consider the following statements of Karewas. मैंने आप लोगों को Indian Physical Geography में पहले चैप्टर में ही northern and north eastern mountains में करेवास के बारे में बताया। करेवा क्या होते हैं? करेवा बेसिकली आपके होती है थिक ग्लेशियल क्ले। ग्लेशियर की जो आइस होती है ना, सॉरी ग्लेशियर की जो क्ले होती है वो आपके थिक डिपॉजिट्स हो जाते हैं। अब ये डिपॉजिट किस लिए काम में आते हैं? ये deposits are well known for the cultivation of saffron. Saffron की एक वैरायटी होती है जिसको जाफरान कहा जाता है, है ना। उसके कल्टीवेशन के लिए जो आपको आपको दिखाया जा रहा है ये ऐसी मिट्टी पर ही होते हैं। तो ये कश्मीर वैली में काफी ज्यादा होते हैं। इसके साथ साथ एलमंड और वॉलनट भी यहाँ पाए जाते हैं। तो स्टेटमेंट थ्री आपका अब की बात करें that these are the lacustrine deposits of Pleistocene Pleistocene period. Lacustrine का क्या मतलब होता है? लेकस्ट्राइन का मतलब होता है लेक रिलेटेड, है ना। जैसे कार्स्ट का मतलब होता है अंडरग्राउंड वाटर, है ना। तो लेकस्ट्राइन होते हैं भाई आपके लेक रिलेटेड। मेरीन की बात करते हैं तो वो आ जाता है भाई आपका बेसिकली सी रिलेटेड। और जब हम फ्लूवियल की बात करते हैं तो बेसिकली वो आ जाता है आपका वाटर रिलेटेड, यानी कि रिवर, रिवराइन में। बेसिकली ये सब कैटेगरीज आपके रिवर्स की होती है, फ्लूवियल यानी कि बहने वाला, तो उसमें रिवराइन आ गया, मेरीन आ गया, कार्स्ट आ गया, ये सब आ गया, लेकस्ट्राइन आ गया। तो these are the lacustrine deposit of Pleistocene period, यानी कि एक million, one million thousand years पहले, हाँ वन मिलियन थाउजेंड पीरियड पहले का जो पीरियड था उसको प्लेस, प्लेस्टोसीन पीरियड कहते हैं। तो बिल्कुल सही है भाई, ये लेक रिलेटेड डिपॉजिट्स हैं जो आपके हजारों करोड़ों साल से जमा होते आ रहे हैं, ठीक है। ये एरिया क्या हुआ, ये एरिया थोड़ा सा ऊपर उठ गया, ठीक है। यहाँ पर पहले बहुत बड़ा लेक हुआ करता था, लेकिन ये एरिया थोड़ा ऊपर उठ गया। And these are found along the lower slopes of Pir Panjal. बिल्कुल सही, पीर पंजाल का जो एरिया वो थोड़ा उठ गया है और ये पहले आपका लेक वाला एरिया हुआ करता था। तो मतलब फर्स्ट और सेकंड भी आपका जो है वो सही है। तो मतलब इनमें से तीन स्टेटमेंट्स हमारे सही है। Next, in which one of the following states और UT is the lake Tsomgo located? तो भाई लेक सोमोगो कहाँ पर लोकेटेड है? तो भाई जब भी जो लोग सिक्किम वगैरह घूमने गए होंगे उनको तो पक्का पता होगा कि भाई लेक सोमोगो गैंगटोक के पास नहीं पड़ता है ना। तो सिक्किम के पास में पड़ता है भाई हमारा लेक सोमोगो। फिर बात करते हैं which of the following statements about the coast of India is are correct, यानी कि इंडिया के कोस्ट के बारे में फिर से क्वेश्चन पूछा गया है कि भाई कौन सा स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्वेश्चंस को अगर देखें तो हमें साफ साफ पता चल रहा है कि भाई हमारा western coastal plains and eastern coastal plains के बारे में पूछा जा रहा है। इनके कैरेक्टरिस्टिक्स भी मैंने आप लोगों को पढ़ा है। तो भाई सबसे पहला आता है कि the west coast of India is a high rocky retreating coast, यानी कि ये थोड़ा ऊंचा है, बिल्कुल सही। लैंड का टिल्ट वेस्ट से लेके ईस्ट की तरफ आता है, तो भाई ये इलाका थोड़ा ऊंचा है। एंड रिट्रीटिंग कोस्ट यानी कि ये आपका क्या है, समर्जेंस, समर्जेंट कोस्ट है, यानी कि थोड़ा डूबा हुआ कोस्ट है। तो बिल्कुल सही भाई, वेस्टर्न कोस्ट में आपकी दोनों चीजें देखने को मिलती हैं, समर्जिंग फीचर भी देखने को मिलते हैं प्लस इमर्जिंग फीचर भी देखने को मिलते हैं। लेकिन यहाँ के जो समर्जिंग फीचर्स है वो ज्यादा डोमिनेंट है, जबकि ईस्टर्न कोस्ट के इमर्जिंग फीचर्स जो है वो ज्यादा डोमिनेंट है। तो इससे फर्क क्या पड़ता है? इससे फर्क ये पड़ता है कि समर्जिंग जो आपकी कोस्ट लाइन होती है वहां पर पोर्ट्स और हार्बर्स काफी अच्छे से डेवलप हो जाते हैं, यानी कि नेचुरल कंडीशंस मिल जाती है, गहराई मिल जाती है। लेकिन इमर्जिंग में आपको आर्टिफिशियल बनाने पड़ते हैं, ठीक है, आर्टिफिशियल आपको पोर्ट्स और हार्बर्स बनाने पड़ते हैं क्योंकि वहां पर उतनी गहराई नहीं होती। तो भाई ये ऑप्शन आपका क्या है, सही है।
Second, the west coast of India is dominated by erosional landforms. अब ये क्या सही है? बिल्कुल सही है भाई, हमारे वेस्टर्न घाट्स यहाँ से आते हैं कि नहीं आते हैं? वेस्टर्न घाट्स हमारे यहीं से आते हैं। और ज़्यादातर जो आपकी रिवर्स हैं, कोई त्र्यंबकेश्वर हिल से आ रही है, कोई जोर से स्टार्ट हो रही है, कोई कहीं से स्टार्ट हो रही है, तो ज़्यादातर जो रिवर्स हैं वो भी भाई हमारी वेस्टर्न कोस्ट ऑफ इंडिया से स्टार्ट होती है, यानी कि वेस्टर्न घाट से स्टार्ट होती है। तो यहाँ पर आपके इरोजनल लैंडफॉर्म्स हैं, ये रिवर्स क्या करती है? इरोड करती हैं, है ना, इरोड करती है, अपने साथ सेडिमेंट को बहा के ले जाती हैं। तो ये भी सही है, वेस्ट कोस्ट इंडिया का इरोजनल लैंडफॉर्म्स के द्वारा डोमिनेटेड है। थर्ड आता है that east coast of India however is a low sedimentary coast exhibiting depositional forms. अभी बताया था कि भाई वेस्ट कोस्ट से लेके ईस्ट कोस्ट की तरफ क्या हो रहा है, एक्शन हो रहा है मूविंग वाटर का, रिवर्स का। तो ये सेडिमेंट्री कोस्ट होगा ना, क्योंकि यहाँ पे डेल्टा के फॉर्मेशन होते हैं, सेडिमेंट जो आता है वो डिपॉजिट होकर क्या करता है, डेल्टा बनाता है। तो ईस्टर्न कोस्टल प्लेन जो इंडिया का है ये लो सेडिमेंट्री कोस्ट है, यानी कि यहाँ पर सेडिमेंट का जमावड़ा होता है, पूरा सेडिमेंट जमा किया जाता है, और यहाँ पर डिपोजिशनल फॉर्म्स यानी कि डेल्टा के जो फीचर्स हैं वो आपको देखने को मिलते हैं, डिपोजिशनल फॉर्म्स डेल्टा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे तीनों के तीनों ऑप्शंस जो है वो सही है। फिर आगे बढ़ते हैं भाई, uh, which one of the following is not a mountain peak of the Andaman and Nicobar Islands? कौन सी माउंटेन पीक अंडमान निकोबार आइलैंड्स की नहीं है? तो सैडल पीक बिल्कुल है भाई, नॉर्थ अंडमान की है। माउंट व्हीलर अभी हमने पढ़ा था भाई, ग्रेट निकोबार में है, ये भी है। लोत्से पीक और माउंट डायवेलो, माउंट डायवेलो जो है वो भी भाई आपकी अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स को बिलोंग करती है, लेकिन लोत्से पीक जो है ये नहीं करती, ये आती है भाई आपकी नेपाल के पास, ठीक है। नेपाल के पास आ, माउंट एवरेस्ट के थोड़ा सा साउथ में अगर आप मूव करोगे तो वहां पर लोत्से पीक जो है वो बिलोंग करती है, यानी कि नेपाल हिमालयाज का पार्ट है, अंडमान मतलब इंडियन हिमालयाज का भी पार्ट नहीं है, अंडमान निकोबार तो दूर की बात। तो भाई Lhotse peak is a part, not a part of Andaman and Nicobar island. Moving back, अब आ जाते हैं भाई हम एम, यानी कि कोई बंदा है या बंदी है, वो क्या करना चाह रहा है, एक यूनियन टेरिटरी को विजिट करना चाह रहा है, जो कहाँ पर लोकेटेड है, जो 34 डिग्री नॉर्थ से लेके 77 डिग्री ईस्ट के बीच में लोकेटेड है। तो मैंने आप लोगों को लैटिट्यूड के हिसाब से इंडिया का एक्सटेंड बताया था, जो है 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ से लेके 37 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ। लॉन्गिट्यूड के हिसाब से भी मैंने इंडिया का आप लोगों को एक्सटेंड बताया था, जो आता है हमारा 68 डिग्री 7 मिनट ईस्ट से लेके 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट। तो हम बात कर रहे हैं यूनियन टेरिटरीज की, हम स्टेट्स की बात नहीं कर रहे हैं, यूनियन टेरिटरीज की बात कर रहे हैं। तो भाई कौन सी ऐसी यूनियन टेरिटरी है जो 34 डिग्री नॉर्थ पर आती है? तो भाई 34 डिग्री नॉर्थ यानी कि यहाँ तो 8 आ रहा है, तो 9 10 11 12 करते हुए अगर आप जाओगे तो भाई सबसे क्लोजेस्ट 37 के तो 36 आ रहा है, यानी कि बात हो रही है हमारी यहाँ इस एरिया की। तो ये एरिया हमारा आ जाता है लद्दाख। अगर हमें इससे भी क्लैरिटी नहीं आती है तो फिर हम क्या करेंगे, फिर हम थोड़ा सा और मूव करेंगे, हम आपको देखेंगे लॉन्गिट्यूड के रिस्पेक्ट। तो लॉन्गिट्यूड के रिस्पेक्ट में देखोगे तो भाई 68 यहाँ आ रहा है, तो भाई 68 यहाँ 97 आ रहा है, यानी कि यहाँ पर आ जाता है तकरीबन आपका 15 डिग्री यहाँ कवर हो जाती है, 15 डिग्री हमारी यहाँ कवर हो जाती है। तो 68 में अगर हम 15 प्लस करते हैं या फिर 10 भी प्लस करते हैं तो हमारा क्या आ जाता है, ये आ जाता है यहाँ आसपास 77। तो 77 सीधा यहाँ क्रॉस करेगा, तो मतलब सर्टेन है कि भाई हम लद्दाख की बात कर रहे हैं। नेक्स्ट आता है भाई identify the state on the basis of the following characteristics. लेकिन देखो भाई फिर से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर वाला खेल आ गया, ठीक है। सबसे पहला ये जो आ, आपको पूछा जा रहा है वो ये कि भाई ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास हो रही है वो सर्टेन स्टेट से। तो भाई हमारे दो ऑप्शन एलिमिनेट हो जाते हैं, क्योंकि हमें पता है कि दो ही ऐसे स्टेट्स है, त्रिपुरा और मिजोरम, जिनके थ्रू ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होती है। तो नागालैंड हट गया और मणिपुर हट गया। अब दूसरा स्टेट का जो एक्सटेंशन है वो नॉर्थ साउथ ज्यादा है, तो वही सीधी सी बात है, त्रिपुरा के कंपैरिजन में अगर आप मिजोरम को देखोगे तो उसका जो नॉर्थ साउथ का एक्सटेंशन है वो ज्यादा नजर आ रहा है। ठीक है, चलो मान लो हमें ये भी नहीं पता, लेकिन अब दूसरा क्वेश्चन आता है कि इस स्टेट का जो इंटरनेशनल बॉर्डर है वो बांग्लादेश और म्यांमार दोनों के साथ में शेयर हो रहा है। तो भाई आपका मिजोरम ही ऐसा है जो आपका म्यांमार और बांग्लादेश दोनों के साथ में बॉर्डर शेयर कर रहा है। तो correct answer will be Mizoram. Next भाई आते हैं भाई कि एक बंदा है डी या बंदी है, वो क्या करना चाह रहा है, खारदुंगला विजिट करना चाह रहा है, सॉरी विजिट किया है, और नुब्रा वैली भी विजिट किया है, और वहां पर बहुत सारी बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज हैं वहां पर भी विजिट किया है। तो कौन से स्टेट्स या यूनियन टेरिटरी को उसने विजिट किया है? तो भाई देखो सीधी सी बात है, खारदुंगला आपका कहाँ पड़ता है, नुब्रा रिवर और नुब्रा वैली आपकी कहाँ पड़ती है, ये तो भाई जगत नोन फैक्ट्स है, जो भी घूमने फिरने के लिए जाता है कि ये हमारा लद्दाख में लाए कर। ठीक है, स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी दोनों पूछे गए। हिमाचल प्रदेश और लद्दाख के बारे में कई लोगों को डाउट हो जाता है, क्योंकि हिमाचल प्रदेश से ही आगे निकल के जो हम जाते हैं लाहौल और स्पीति के थ्रू, है ना, जो कोल्ड डेजर्ट है, तो लद्दाख का ही एक्सटेंशन है लाहौल और स्पीति। तो ये प्रॉपर आपका खारदुंगला वगैरह जो है, नुब्रा रिवर एंड वैली वगैरह ये सब आ जाती है लद्दाख के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है भाई, बहुत बेसिक सा है कि स्ट्रीम्स और रिवर्स जो हैं वो coming from the mountains, mountain से आपकी स्ट्रीम्स और जो रिवर्स हैं वो क्या कर रही हैं, हैवी मटेरियल जो रॉक्स का होता है, जो बोल्डर्स का होता है, वो कहाँ जमा देती हैं। भाई इतने इससे आसान क्वेश्चंस नहीं पूछे जा सकते आईपीजी में, इससे आसान क्वेश्चंस नहीं पूछे जा सकते, ठीक है।
अब हाँ ये है कि भाई आपको भावर और भांगर के बीच में थोड़ा सा कंफ्यूजन आ जाता है। मुझे एट्थ नाइन्थ क्लास में हुआ करता था, अब नहीं होता, ठीक है, अब आपको भी नहीं होना चाहिए। तो भाई हम सबको पता है माउंटेन से निकलने के बाद में रिवर सबसे पहले भावर नाम का जो इलाका होता है, यहाँ पर क्या करती है, यहाँ पर बड़े बड़े पत्थर बोल्डर्स वगैरह जमा करा देती हैं और इसकी के अंदर खो जाती है। क्यों? क्योंकि ये पत्थर होते हैं, इनकी पोरोसिटी बहुत ज़्यादा हाई होती है, काफ़ी ज़्यादा इनके अंदर आ, मतलब पानी को एब्जॉर्ब करने की क्षमता होती है। तो ऐसा लगता है कि भाई नदी जो है वो यहाँ पर क्या हो गई, गुम हो गई। फिर थोड़ा आपका मार्शी लैंड आता है, यहाँ पर वेजिटेशन ज़्यादा होता है, यहाँ पर सॉइल थोड़ी और ज़्यादा मतलब कि ज़्यादा होती है, तो यहाँ पर ये पानी है ना बाहर निकल के सामने आने लगता है, तो दलदली इलाका बन जाता है आपका, दलदल मार्शी लैंड स्वम्पी लैंड्स बन जाता है, है ना। और फिर फर्दर उसके बाद एलुवियल प्लेन्स आ जाते हैं। पुराने वाले एलुवियल प्लेन्स को बोला जाता है भांगर, यानी कि रिवर पहले यहाँ फ्लो करती थी तो यहाँ पर आसपास रिवर मिट्टी जमा करती थी, लेकिन अब रिवर यहाँ से फ्लो हो रही है तो रिवर अपने आसपास यहाँ खादर में मिट्टी जमा कर रही है। नेक्स्ट आते हैं भाई इंडिया की टेरिटोरियल लिमिट कहाँ कहाँ तक एक्सटेंडेड है। तो भाई देखो इंडिया का जो कोस्टल एरियाज की बात करें तो जो टेरिटोरियल लिमिट होती है वो आपकी रहती है बेस लाइन से, है ना। जो बेस लाइन होती है भाई जहाँ से हमारा समुद्र स्टार्ट होता है वहां से 12 N M, 12 N M का मतलब होता है 12 नॉटिकल माइल। एक नॉटिकल माइल्स में तकरीबन 1.2 किलोमीटर होता है, ठीक है। तो 12 नॉटिकल माइल्स तक क्या होता है भाई, इंडिया का टेरिटोरियल लिमिट एक्सटेंडेड रहती है। उसके बाद हमारा कंटिगियस जोन आ जाता है जो तकरीबन 24 एन एम तक रहता है। उसके बाद 200 एन एम तक हमारा एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है। ये सारे के सारे आते हैं यूनाइटेड नेशंस के कन्वेंशंस होते हैं ओपन सीज के लिए, ठीक है। United Nations conventions and laws on open seas, UNCLOS जिसे कहा जाता है। ये मैं आपको ओशनोग्राफी में अच्छे से पढ़ाऊंगा कि भाई क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, क्या क्या चीजें होती हैं। उसी में हम ये भी समझेंगे कि भाई कॉन्टिनेंटल शेल्फ क्या होता है, ठीक है। कॉन्टिनेंटल शेल्फ मतलब वो बेसिक आपका इलाका होता है, जैसे यहाँ से समुद्र स्टार्ट हो गया और यही इलाका हो सकता है कि कभी पहले यहाँ पर लैंड हुआ करता था, लेकिन अब ये पानी के नीचे जम गया है ना। तो कॉन्टिनेंटल शेल्फ आपका ऐसे एक्सटेंड होता जाता है और ये आ जाता है भाई आपका कॉन्टिनेंटल स्लोप, और फिर यहाँ से नीचे का एप्सल सी है वो स्टार्ट हो जाता है। ये कॉन्टिनेंटल ब्रेक होता है, मतलब ये उतनी गहराई वाला इलाका नहीं होता, ये कॉन्टिनेंट का ही पार्ट होता है। लेकिन फिर यहाँ से क्या होता है भाई, आपकी गहराई वाला इलाका स्टार्ट हो जाता है। मतलब इतनी भी गहराई नहीं है कि वह आराम से चिल कर सके, सब इसलिए बहुत गहराई होती है, लेकिन कॉन्टिनेंट के पर्सपेक्टिव से देखें तो इतनी गहराई नहीं होती। नेक्स्ट आता है which one of the following water body separates the Andaman and Nicobar island. तो भाई फिर से वही सवाल आ गया कि भाई अंडमान और निकोबार आइलैंड्स को कौन सेपरेट करता है। वही सवाल बार बार इसको रिफ्रेश करके दे दिया जाता है। 10 डिग्री चैनल यानी कि 10 डिग्री नॉर्थ का जो लैटिट्यूड है वो इन दोनों आइलैंड ग्रुप्स को क्या करता है, अलग करता है।
फिर आते हैं भाई which of the which one of the following longitudes is the standard meridian of India. तो स्टैंडर्ड मेरिडियन आपकी लॉन्गिट्यूड है, लॉन्गिट्यूड है। अब भाई हमें ये भी पता है कि इंडिया जो है वो कहाँ लाई करता है। ये आपकी प्राइम मेरिडियन हो गई जीरो डिग्री पे, ये आपका वेस्टर्न हेमिस्फीयर, ये ईस्टर्न हेमिस्फीयर, ये हो गई इक्वेटर। इंडिया यहाँ कहीं लाई करता है। तो भाई सीधी सी बात है, इंडिया तो ईस्टर्न हेमिस्फीयर में लाई कर रहा है ना, तो ये आपका वेस्टर्न वाले तो हटा ही दो ना। अब उसके बाद में यहाँ पर हमें क्लियर नहीं हो रहा है कि भाई कौन सा एग्जैक्टली है, क्योंकि ये ना इस छोटी छोटी वैल्यूज में हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई 83 डिग्री था कि 82 था, तो भाई ये तो याद करना पड़ेगा ना। तो इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन जो है उसकी वैल्यू है 82 डिग्री 30 मिनट ईस्ट, इसको 82.5 नॉर्थ भी कहा जाता है, 82.5 डिग्री नॉर्थ भी हम कह देते हैं, ठीक है। तो स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड मेरिडियन इंडिया का जो है वो इंडिया को दो इक्वल हाफ्स में डिवाइड करता है। ये आपका यूपी के मिर्जापुर से गुजरता है, तो उसको एक स्टैंडर्ड रेफरेंस पॉइंट के तौर पे हमने लिया है और कंट्री के लिए एक ही टाइम आपका इसी लेटीट्यूड के हिसाब से हमने डिटरमाइन किया है। तो हमारी इंडिया का कितना टाइम होता है, वो होता है G M T five hours and thirty minute, है ना, इतना टाइम काउंट करते हैं। यानी कि अगर ग्रीनविच पे प्राइम मेरिडियन पे जीरो डिग्री पे अगर आपका टाइम हो रहा है रात के बारह बज रहे हैं, तो इंडिया में उसी टाइम पे कितना टाइम बज रहा होगा, इंडिया में बज रहा होगा सुबह के साढ़े पाँच, क्योंकि हमने वहां से साढ़े पाँच घंटा जो है टाइम प्लस में मानते हैं लॉन्गिट्यूड की पोजीशन की वजह से। एक लॉन्गिट्यूड से दूसरी लॉन्गिट्यूड के बीच का डिफरेंस होता है फिफ्टीन डिग्री, और फिफ्टीन डिग्री को हम काउंट करते हैं वन आवर। तो इंडिया का जो लोकेशन है वो कुछ इस तरीके से आता है कि भाई एक घंटा, फिर एक घंटा, फिर एक घंटा, फिर एक घंटा, फिर साढ़े सात, अ, डिग्री हो गई तो आधा घंटा, तो साढ़े पाँच घंटा, ऐसे हो गया। उसी तरीके से पाकिस्तान को देखें तो पाकिस्तान ने अपनी सिचुएशन कुछ इस तरीके से ली गई है कि उनका जो टाइम है वो G M T plus five hours आ जाता है, ठीक है। तो अगर हमारे यहाँ साढ़े पाँच बज रहे हैं तो पाकिस्तान में पाँच बज रहे हैं, और हो सकता है कि जो बांग्लादेश है उसने सिक्स आवर्स ले रखा हो, तो बांग्लादेश का कितना टाइम आएगा, उसका आएगा G M T plus six, मतलब वहां सुबह के छह बज रहे हैं, ऐसा। नेक्स्ट अब बात करते हैं that which one among the following union territories of India is the smallest in geographical area. India की कौन सी यूनियन टेरिटरी है जो सबसे स्मॉलेस्ट है? तो इसके लिए अगेन भाई आप लोगों को जो है वो, आ, क्या बोलते हैं वो देखना पड़ेगा, इस टेबल को रेफर करना पड़ेगा, इंडिया की मैप को देखना पड़ेगा। और चंडीगढ़ तो भाई नहीं है, चंडीगढ़ तो सबसे स्मॉलेस्ट की कैटेगरी में नहीं आता भाई, हमें पता है। देखो ये नॉन फैक्ट्स है, अभी लक्षद्वीप काफी न्यूज में था कि लक्षद्वीप का जो टोटल एरिया है that is thirty two square kilometre only. तो लक्षद्वीप जो है भाई वो हमारी सबसे स्मॉलेस्ट, अ, यूनियन टेरिटरी है। सबसे लार्जेस्ट आ जाती है भाई हमारी अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, ये है तकरीबन आठ हजार दो सौ उनचास स्क्वायर किलोमीटर।
फिर आता है भाई in India how many states और union territories have more than two international borders boundaries. तो भाई कौन कौन से ऐसे स्टेट्स हैं जिनकी दो से ज्यादा क्या है इंटरनेशनल बाउंड्रीज आ जाती। तो भाई सबसे पहले हम उन स्टेट्स को देखते हैं जिनकी इंटरनेशनल बाउंड्रीज आती है। सबसे पहले हम गुजरात की बात करें तो गुजरात इस कैटेगरी में आता है? नहीं आता। राजस्थान आता है? राजस्थान भी नहीं आता, ठीक है। तो भाई फिर कौन सा आता है? पंजाब, पंजाब भी नहीं आता, जम्मू कश्मीर, लद्दाख भी नहीं आता, हिमाचल भी नहीं आता, उत्तराखंड भी नहीं आता, ठीक है। अब इसके बाद हम उत्तर प्रदेश को देखें तो नहीं भाई, सिर्फ नेपाल ही आता है, नहीं सॉरी उत्तराखंड तो आता है ना, उत्तराखंड तो आता है, नेपाल के साथ भी है और तिब्बत यानी कि चाइना के पास भी, तो एक हो गया। दूसरा उत्तर प्रदेश वो नहीं है, बिहार नहीं है, सिक्किम बिल्कुल है, सिक्किम तो लाई करता है भाई, सिक्किम के अगर आसपास नहीं, नहीं दो से ज्यादा पूछी है ना, तो दो से ज्यादा पूछे तो उत्तराखंड तो नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, उत्तराखंड नहीं होगा। हमारा सबसे पहला आता है हमारे पास में that is Sikkim, तो भाई ठीक है सिक्किम हो गया। सिक्किम चाइना के साथ भी शेयर कर रहा है, नेपाल के साथ भी शेयर कर रहा है और भूटान के साथ भी शेयर कर रहा है, ठीक है। वेस्ट बंगाल को देखें तो वो सिर्फ बांग्लादेश के साथ में कर रहा है, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश को देखें अगर हम तो अरुणाचल प्रदेश आपका भूटान के साथ भी कर रहा है, चाइना के साथ भी कर रहा है और म्यांमार के साथ भी कर रहा है, तो भाई दो हो गए। फिर अगर हम नागालैंड की बात करते हैं तो वो सिर्फ म्यांमार के साथ कर रहा है, तो नहीं होगा, असम तो वैसे ही नहीं है। मेघालय की बात करें तो मेघालय भी नहीं होगा, और मणिपुर की बात करें तो वो भी नहीं होगा। मिजोरम की अगर हम बात करें तो मिजोरम आपका म्यांमार और इसके साथ दूसरा का किसके साथ कर रहा है, बांग्लादेश के साथ में कर रहा है। तो ओवरऑल इससे हमें क्या देखने को मिल रहा है कि दो ही ऐसे स्टेट्स हैं, एक तो हो गया सिक्किम और दूसरा हो गया अरुणाचल प्रदेश, जो दो से ज्यादा स्टेट्स इंटरनेशनल बाउंड्रीज को शेयर करते हैं। फिर नेक्स्ट आते हैं भाई, which one of the following rivers take a U turn at Namcha Barwa and enters India. तो भाई हम सबको पता है यारलंग सांगपो जो तिब्बत में ओरिजिनेट होती है, है ना, यारलंग सांगपो ये मानसरोवर के पास, इसी को इंडिया में कहा जाता है ब्रह्मपुत्रा। ये यहाँ पर नामचा बरवा के पास में एक बड़ा सा यू टर्न लेती है, फिर इंडिया में सदिया जो टाउन है असम वैली के हेड पे, वहां रीअपियर होती है, ठीक है। और यहाँ पर इसका नाम हो जाता है ब्रह्मपुत्र, उससे पहले इसको अलग-अलग नामों से यानी कि जाना जाता है, ठीक है। और फिर इसीलिए आंसर होगा भाई हमारा ब्रह्मपुत्र। नेक्स्ट आता है which one of the following Indian states has no international boundary. अब ऐसा कौन सा स्टेट है भाई जिसकी इंटरनेशनल बाउंड्री नहीं है, तो हम ऑप्शंस के थ्रू ही देखेंगे। एक सेकेंड, हाँ ऑप्शंस के थ्रू ही देखेंगे। सबसे पहले हम बिहार की बात करते हैं तो भाई नेपाल के साथ लगा हुआ है तो गलत हो गया। छत्तीसगढ़, हाँ <laughs> हमें आंसर मिल गया, छत्तीसगढ़ ऐसा स्टेट है जिसकी कोई इंटरनेशनल बाउंड्री नहीं है। उत्तराखंड की भी यही है, उत्तराखंड की तो चाइना और नेपाल दोनों आ गई, अभी डिस्कस किया था। और इवन मेघालय की बात करें तो मेघालय की भी जो है वो आ जाती, बांग्लादेश आ जाती। तो Chhattisgarh is the correct.
Moving on to the next question कि भाई मैच द लिस्ट, आपको लिस्ट वन और लिस्ट टू को मैच करना है। माउंटेन पीक है और कौन सी हिल रेंजेस पे वो लाई करती है। तो सबसे पहले आती है अनाईमुदी। अनाईमुडी कहाँ लाई करती है? तो भाई अनाईमुडी के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। अनाईमुडी जो है वेस्टर्न घाट की सबसे ज्यादा हाईएस्ट पीक है। कहाँ लाई करती है? ये लाई करती है अन्नामलाई हिल्स में, ठीक। तो मतलब ए का हो गया फोर, तो ऑप्शन ए हटा दो, ऑप्शन बी हटा दो, ऑप्शन सी और डी को हम कंसिडर करें। फिर नेक्स्ट बढ़ते हैं डोडा बेटा। डोडा बेटा कहाँ लाई करती है? तो डोडा बेटा हम सबको पता है वो क्या करती है, वो आपकी आ, वेस्टर्न घाट की सेकंड हाईएस्ट पीक में आती है। तो वो कहाँ लाई करेगी? वो करेगी भाई हमारी नीलगिरी में। तो मतलब बी का आंसर क्या होगा? वन। तो ऑटोमेटिकली हमने इस वाले ऑप्शन को हटा दिया, ठीक है। अब उसी तरीके से अगर पूछा जाए कि ईस्टर्न घाट की हाईएस्ट पीक कौन सी है, तो वो आती है भाई आपकी महेंद्रगिरी। ये कहाँ पड़ती है? ये महेंद्रगिरी हिल्स में ही पड़ती है, ठीक है। और फिर उसके बाद धूपगढ़ की बात करते हैं और गुरु शिखर की। तो गुरु शिखर तो हम सबको पता है भाई ये माउंट आबू में आता है और ये कहाँ पड़ेगा? ये आपका पड़ेगा अरावली रेंजेस, ठीक है। तो डी आपका थ्री हो गया। और धूपगढ़ ये पड़ता है कहाँ? ये पड़ता है सतपुड़ा रेंजेस में। विंध्य हो गई सतपुड़ा रेंजेस में धूपगढ़ आपका पड़ता है। So C is the correct answer. Next आता है कोरल रीफ, यानी कि जो मूंगे की चट्टानें होती हैं जहां पर under water scuba diving Lakshadweep के आसपास की जाती है। तो वह पूछा जा रहा है कि कोरल रीफ्स ऐसे कौन से रीजन है जिसमें पाई नहीं जाती। तो लक्षद्वीप में तो भाई बिल्कुल पाई जाती, सबको पता है, ठीक है। आपका गल्फ ऑफ कच्छ में पाई जाती है, गल्फ ऑफ कच्छ में भी आपकी मूंगे की चट्टानें यानी कि कोरल रीफ्स पाई जाती हैं। गल्फ ऑफ मन्नार यानी कि नीचे की तरफ तमिलनाडु की साइड, यहाँ भी आपका पाया जाता है। लेकिन गल्फ ऑफ खंबट यानी कि गल्फ ऑफ कैम्बे जो आपके एस्चुरी बनाता है, जनरली मैंग्रोव्स भी हैं यहाँ पर और एस्चुरी फॉर्मेशन भी होता है। मैंने आपको बताया था एस्चुरी का मतलब ऐसा लैंड है और यहाँ निकल रही है, ये ऐसा लैंड है और यहाँ से बीच से ऐसे रिवर्स आ रहे हैं, ठीक है। तो आपको गल्फ ऑफ कैम्बे यानी कि गल्फ ऑफ खंबट ऐसा इलाका है जहां पर कोरल रीफ्स नहीं पाई जाती। नेक्स्ट बढ़ते हैं that where are the largest quantity of cichlids found in India. Cichlids क्या होती है? ये वैरायटी ऑफ आपकी फिशेज होती है। ये कहाँ से आती है? ये आपकी मिडिल ईस्ट से माइग्रेट होके इंडिया के कोस्टल रीजन्स पे आती है। तो कोस्टल रीजन्स पे कहाँ कहाँ आपकी बेसिकली पाई जाती है? देखो नर्मदा में तो नहीं पाई जाती, ना ही गोदावरी में पाई जाती है, क्योंकि वो आपका आ रहा है कहाँ? वो आपका पड़ा है ईस्टर्न कोस्ट, ठीक है। और ये आपका आ रहा है गल्फ ऑफ खंबट में। सुंदरबंस अगेन भाई आपके ईस्टर्न कोस्टल रीजन्स में आ जाते हैं, लेकिन जो बैकवाटर्स ऑफ केरला है आपकी मिडिल ईस्ट से कायल्स इनको कहते हैं हम, है ना। तो कायल्स में हमें सबसे ज्यादा सिचलिड्स जो है इंडिया में देखने को मिलती हैं, बैकवाटर्स ऑफ केरला।
Now the following is the largest fresh water lake in India. ये एक फैक्ट है भाई, ये सिंपल सा फैक्ट है, that is Wular lake. Wular lake जो है लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है इंडिया में। ये कहाँ लाई करता है? ये कश्मीर में लाई करता है, डल लेक के पास में, यानी कि ये आपकी ग्रेटर हिमालयाज रेंज और जो पीर पंजाल रेंज है उनके पास में लाई करता है, ठीक है। तो भाई ये हो गया हमारा वुलर लेक। इसके साथ में और भी आप चीजें देख सकते हैं, लाइक सांभर लेक हो गया, लार्जेस्ट सॉल्ट वाटर लेक हो गया, लोनार लेक हो गया, नेशनल जियो हेरिटेज मॉन्यूमेंट हो गया, वेमानंद लेक हो गया, ये सबसे लंबा है। यहाँ पर आपकी नेहरू बोट की जो रेस वगैरह होती है वो सब भी होती है। चिलिका लेक है, लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लेक है, सॉल्टी है ना। सोलामू लेक है, सबसे हाईएस्ट लेक है जो आपका सिक्किम में लाई करता है। तो ये अलग अलग लेक्स हैं, just have a look at that. ये हो गया भाई हमारा Wular lake, largest fresh water पहुंचा है, ठीक है। तो ये की टर्म्स हमें याद होने चाहिए। और भाई वही क्वेश्चन दोबारा से घूम फिर के आ गया, देख रहे हो आप, 2023 से लेके हमने 2017 तक के क्वेश्चंस किए हैं, ट्वेंटी सेवनटीन का सेकंड तक CDS तक। इसमें आपको यही क्वेश्चन मिल जाता है। मैंने अभी तो NDA और CAPF प्लस सिविल सर्विसेज के प्रीलिम्स के तो क्वेश्चंस उठाए ही नहीं, उनमें भी ये क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाते हैं। आपको एक बात समझनी पड़ेगी कि अगर आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है ना, तो प्रीलिम्स के क्वेश्चन उठा लो पिछले 4-5 साल के, CAPF के जो क्वेश्चंस होते हैं पेपर वन के वो उठा लो, NDA के क्वेश्चंस उठा लो, इनके क्वेश्चंस आपस में घूमते फिरते रहते हैं, ठीक है। तो Andaman group of islands and the Nicobar group of islands are separated by which one of the following latitudes? कौन सा लैटिट्यूड इनको सेपरेट करता है? तो भाई जगत known answer 10 degree channel, 10 degree north latitude. अब 8 डिग्री चैनल भाई किसको सेपरेट करता है? तो भाई ये अभी हम बे ऑफ बंगाल की बात कर रहे थे, अब हम अरेबियन सी की बात करते हैं। तो 8 डिग्री चैनल किसको सेपरेट करता है? 10 डिग्री तो आपको बता दिया भाई, अंडमान और निकोबार को सेपरेट कर रहा है। 8 डिग्री चैनल जो करता है वो मिनिकॉय यानी कि लक्षद्वीप ग्रुप ऑफ आइलैंड को मालदीव से सेपरेट करता है। लेकिन अगर हम लक्षद्वीप ग्रुप की बात करें तो यहाँ पर 9 डिग्री चैनल आ जाता है, वो क्या करता है? वो मिनिकॉय को लक्षद्वीप ग्रुप के बाकी जो आइलैंड्स हैं उनसे सेपरेट करता है। तो 9 डिग्री चैनल मिनिकॉय को लक्षद्वीप से सेपरेट करता है, यानी कि बाकी ग्रुप ऑफ एलिमेंट से, आइलैंड से, कावरती वगैरह से, और 8 डिग्री चैनल जो है वो मिनिकॉय को मालदीव से सेपरेट करता है। तो it will be Lakshadweep from Maldives. Next, which one of among the following passes links Lhasa with Ladakh? Lhasa हम सबको पता है कि भाई हम तिब्बत की बात कर रहे हैं, है ना। तो खैबर पास नहीं भाई, खैबर पास क्या है, ये तो भाई पाकिस्तान वाला है, है ना, तो नहीं आएगा। बाबूसार ये भी भाई आपका गिलगिट और पाकिस्तान जो रीजन है उसको करता है, ठीक। बुर्जिल्ला, बुर्जिल्ला भी भाई नहीं, बुर्जिल्ला जो है वो भी इधर के एरिया में ही आता है, ये भी नहीं आएगा। लेकिन लनकला जो है यानी कि ये रहा, ये क्या करता है, ये भाई आपका लासा और लद्दाख को जोड़ता है।
Next match list with list two, ठीक है, दोनों लिस्ट को हमें जोड़ना है, यानी कि माउंटेन पास और कौन सी प्लेस को बिलोंग करते हैं वो हमें देखना है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि भाई जोजिला, जोजिला क्या हिमाचल प्रदेश में लाई करता है? तो भाई जोजिला आपका हिमाचल प्रदेश में लाई नहीं करता, जोजिला आता है आपका जम्मू एंड कश्मीर, मतलब अभी जो हमारा क्या बोलते हैं यूनियन टेरिटरी है, ठीक है। तो भाई ए का आंसर होगा थ्री, यानी कि ए और बी ऑप्शन हटा दीजिए, सी और डी को हम कंसिडर करें। सेकंड, अब आपका आता है कि भाई शिपकीला कहाँ पर लाई करता है ना, शिपकीला, तो शिपकीला आता है भाई हमारा हिमाचल प्रदेश में, तो यानी कि बी का वन, यानी कि सी को कंसिडर करेंगे, डी को टोटली डिस्कार्ड कर देंगे। लेकिन अगर हमें और अच्छे से जानना है, यानी कि हमें बी का नहीं पता, तो हम सी की तरफ पढ़ेंगे। सी का मतलब होगा लिपुलेख ला, लिपुलेख ला कहाँ है भाई? यहाँ, यानी कि उत्तराखंड में, तो भाई सी का जो है वो टू हो जाएगा। अगर मान लीजिए हमें ये भी नहीं पता, हमें सिर्फ ए के बारे में पता है, ठीक है, और डी के बारे में पता है कि भाई नाथुला जो है वो कहाँ है, वो हमारा सिक्किम में आता है, ठीक, तो थोड़ी मुश्किल हो जाएगी, थोड़ी मुश्किल हो जाएगी। क्यों? क्योंकि ए का थ्री, ए का थ्री, डी का फोर, डी का फोर हमें पता है। तो कई बार ऐसा भी होता है कि भाई दो ऑप्शन आपको कंक्रीट तरीके से पता है तो उसके बाद भी मुश्किलें आ जाती हैं, फिर हमें गैस वर्क करना पड़ता है, ठीक है। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, तो C is the correct. Next question आपका आता है कि भाई which of the following statements in respect to the Indian peninsula plateau are correct. Indian peninsula plateau के रिस्पेक्ट में कौन से स्टेटमेंट आपके सही हैं? तो भाई सबसे पहला आ गया कि the Deccan plateau gradually rises from north to south. North से लेके साउथ तक डेक्कन प्लेटू आपका जो है वो ग्रेजुअली राइज करता है। तो भाई हमें पता है कि डेक्कन प्लेटू जो है वो नॉर्थ से लेके साउथ तक एक्सटेंडेड है, ठीक है। टोटल एट इंडियन स्टेट्स में इसका एक्सटेंशन पाया जाता है, तो इस स्टेटमेंट आपका क्या होगा, सही है। दूसरा आता है कि Malwa plateau dominates the Vindhya scarps forming the eastern flank of the plateau, यानी कि जो मालवा प्लेटू है ये क्या करता है, ये विंध्य रेंजेस को क्या करता है, डोमिनेट करता है, है ना। और इस प्लेटू का ईस्टर्न जो बाउंड्री है या फिर ईस्टर्न एरिया है उसको कवर करता है, तो भाई बिल्कुल सही है ये, ठीक है। जो आपका विंध्य स्कैर्प्स जिसको कहा जाता है, ठीक है, विंध्य के जो स्कार्प प्लेट्यूज हैं ये क्या करते हैं, ये मालवा प्लेटू की सदर्न बाउंड्री के तौर पे काम करते हैं। और मालवा प्लेटू हमारा किस ओरिजिन का है, ये हमारा है वॉल्केनिक ओरिजिन का, तो ये भी सही है। Next, the western Satpura separate the Narmada and Tapi river, यानी कि जो वेस्टर्न सतपुड़ा है आपके वो क्या करते हैं, वो नर्मदा और तापी रिवर्स को सेपरेट करते हैं। तो भाई बिल्कुल सही, ये जो सतपुड़ा के घने जंगल हैं, है ना, ये ये आपके नर्मदा और तापी रिवर को क्या कर रहे हैं, सेपरेट कर रहे हैं, तो भाई ये भी सही है। ये पर गड़ पड़ती है, हाईएस्ट। नेक्स्ट आता है Chota Nagpur plateau is composed of Archean granite and gneiss rock. तो भाई छोटा नागपुर प्लेट्यू जो है बिल्कुल सही, इसमें आर्केन ग्रेनाइट और ग्नाइस जो रॉक्स होती हैं वो उसके बेस यानी कि पेरेंट रॉक के तौर पर प्रेजेंट हैं। और यहाँ का जो हाईएस्ट पीक है that is Paresh Parshvanath जिसे कहा जाता है, पार्श्वनाथ हिल। तो ये भी सही है, यानी कि all the statements are correct. Next बढ़ेंगे भाई, which of the following statement relate to the latitude true, यानी कि लैटिट्यूड के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। लैटिट्यूड के बारे में मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था। तो which of the following statements related to latitude are true, ये हमें समझना है सबसे पहले, है ना। ये भाई क्या होता है भाई, ये हमारा अर्थ है, ये इक्वेटर हो गई और ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, ये भाई आ जाता है आर्कटिक सर्कल, यहाँ नीचे आ जाता है अंटार्कटिक सर्कल, यानी कि ये आपका पूरा आ गया नदर्न हेमिस्फीयर और ये नीचे वाला आ गया सदर्न हेमिस्फीयर। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि rainfall, temperature and vegetation vary with latitude. तो भाई ये भी जगत नॉन फैक्ट है कि इक्वेटर पे, इक्वेटर पे क्या होता है, इक्वेटर पे मैक्सिमम रेनफॉल आती है, इक्वेटर पे मैक्सिमम रेनफॉल आती है, टेम्परेचर भी, क्योंकि सन यहाँ डायरेक्टली अपनी लाइट देता है, है ना, सन डायरेक्ट अपनी लाइट देता है तो टेम्परेचर भी यहाँ पर मैक्सिमम आता है। और जैसे ही आप ऊपर नॉर्थ की तरफ और साउथ की तरफ मूव करोगे तो रेनफॉल भी कम होगी, टेम्परेचर भी कम होगा और वेजिटेशन तो फिर एरिया के हिसाब से डिपेंड करती ही करती है ना। तो भाई ये ऑप्शन आपका सही है। सेकंड आता है the difference between the longest day and the shortest day increases with latitude. तो भाई ये भी यहाँ पर भी सेम चीज है कि इक्वेटर पे क्या होता है कि भाई 12 घंटे की आपका दिन होता है और 12 घंटे की ही आपकी रात होती है। लेकिन जैसे जैसे आप ऊपर और नीचे पहुंचते जाएंगे वैसे वैसे दिन और रात की जो लेंथ है वो धीरे धीरे कम होने लगेगी, ठीक है। तो ये ऑप्शन भी सही है, डिफरेंस बढ़ता जाता है। और पॉइंट्स पर तो भाई फिर वो छः छः महीने की रात और छः छः महीने वाला दिन होता है। और फिर सबसे लास्ट में Indira point is located approximately at six degree forty five minute north. भाई हमें पता ही इंडिया का लोकेशन, तो भाई एग्जैक्टली ये लोकेशन भी सही है, इंदिरा पॉइंट यहीं पर आपका लाई करता है। तो 1 2 3 तीनों ऑप्शन ही सही। नेक्स्ट आ जाता है match list 1 with list 2 and select the correct answer using the code given below the list, यानी कि स्टेट्स आपके नॉर्थ ईस्ट इंडिया के और लोकेशन मैप में आपको स्पॉट करनी है। ये मेरे टाइम पे क्वेश्चन आया था, ठीक है, ये शायद 2017 का क्वेश्चन है, 2017 के सेकंड टर्म। तो भाई क्या होता है ना कि हमने मैप नहीं पढ़ा और खासकर नॉर्थ ईस्ट में स्टेट्स पे तो हम ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं, तो उस केस में हमें आइडेंटिफाई करने में आ जाती है दिक्कत। तो भाई इसमें पूछा है कि भाई कौन सा स्टेट कहाँ बिलोंग करता है, तो त्रिपुरा क्या फर्स्ट को बिलोंग करता है? देखो ऑप्शन में तो 2 और 3 दिखा रहा है, तो हमें ऑप्शंस के हिसाब से सबसे पहले जाना चाहिए, यानी कि सेकंड लोकेशन है कि थर्ड लोकेशन। तो भाई ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यहाँ से पास होती है, तो सेकंड ऑप्शन तो नहीं है भाई, सेकंड ऑप्शन तो आपका मणिपुर है, ठीक है। तो this is Tripura.
जहाँ से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होती है, तो यानी कि बी और ए ऑप्शन हटा दीजिए, सी और डी को हम कंसिडर करेंगे। उसके बाद हम देखते हैं मिजोरम, तो त्रिपुरा के बाद मिजोरम आता है जहाँ से आपकी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होती है, तो मतलब पी का क्या होना चाहिए, पी का होना चाहिए फोर, तो मतलब बी इज द करेक्ट। ठीक है, ये आपका आ गया मिजोरम। फिर आता है भाई हमारा नागालैंड, तो नागालैंड करता है फर्स्ट पे, और उसके बाद आता है मणिपुर, तो दैट इज सेकंड। चीज़ें बहुत सिंपल है मित्रों, चीज़ें बहुत सिंपल हैं। ये हमारा कंप्लीट हो गया जितना भी हमने अराउंड मेरे ख्याल से thirty two thirty five questions या more than that, thirty five questions plus अपने क्वेश्चंस अभी जो किए हैं, ये सारे के सारे C D S two twenty seventeen से लेके अभी का जो CDS है टू ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के Indian Physical Geography से बिलोंग करते हैं। ये मैंने कल एक घंटे में इकट्ठे कर लिए थे, तो I hope कि आप लोग भी ये कर सकते हो, इतना डिफिकल्ट नहीं होता है। मैं अक्सर ग्रुप्स में लोगों को देखता हूँ कि भाई प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस दे दो, अरे जाओ भाई यूपीएससी की वेबसाइट से डाउनलोड कर लो, एक घंटा भी नहीं लगेगा। ठीक है, टॉपिक वाइज पीवाईक्यूज दे दो भाई, कोई दिशा की बुक दे दो, कोई ये दे दो, कोई वो दे दो, अरे जाओ भाई <laughs> यूपीएससी की वेबसाइट पर जाओ, क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करो, थोड़ा एनालिसिस करने में टाइम लगेगा, दो चार घंटे लग जाएंगे, लेकिन उनको डाउनलोड करो, उनका स्क्रीनशॉट लो और उनका एक ग्रुप बनाओ टॉपिक के हिसाब से। अभी जैसे मैंने Indian Physical Geography का किया, अब हम लेक्चर्स कवर करेंगे ड्रेनेज के, यानी कि रिवर्स सिस्टम ऑफ इंडिया के हम लेक्चर्स कवर करेंगे। मुझे एक घंटा भी नहीं लगेगा, मतलब हाँ मैं तो टीचर हूँ तो थोड़ा सा कम टाइम लगता है, लेकिन आपको दो तीन घंटे लग जाएंगे। ड्रेनेज से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं मैं उनकी ग्रुपिंग करूँगा, ठीक है, जो अभी हमारे इतने सालों में आए हैं, और फिर उनको मैं आप लोगों को बताऊंगा। इसी तरीके से हम आगे बढ़ते जाएंगे तो एग्रीकल्चर, सॉइल, फलाना ढमाका जितना भी आएगा मैं सबके क्वेश्चंस आप लोगों को करवाता जाऊंगा। और ये तब है जब मैंने आपको अभी NDA plus CAPF plus civil services के प्रीलिम्स के क्वेश्चंस उठा के नहीं करवाए। हो सकता है आने वाले एक आध लेक्चर में मैं सोच रहा हूँ कंबाइंड क्वेश्चंस करवाऊँ, ठीक है, अगर टॉपिक की स्पेसिफिक करवाना चाहूँ तो वो भी मैं आपको करवा दूँ, ठीक है, कंबाइंड क्वेश्चन करना चाहूँ तो कंबाइंड क्वेश्चन भी भाई हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। Just do let me know in the comments, comments में मुझे बता देना, ठीक। तो ये सारे के सारे क्वेश्चंस का लेवल आपने देख लिया कि भाई Indian Physical Geography से कितने बेसिक क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और कितने ऑब्जर्वेशनल तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। अभी मैंने आपको ट्रांसपोर्ट या बाकी चैप्टर्स की बात नहीं की है, क्योंकि वहां पर क्वेश्चंस ऐसे भी आते हैं कि भाई एक बंदा जो है वो शिमला से कहाँ जाना चाह रहा है, वो शिमला से जाना चाह रहा है मान लीजिए रांची की तरफ, फिर आपको एक स्टेट यानी कि या दूसरे स्टेट की तरफ जा रहा है, मान लीजिए शिमला से वो जा रहा है आपका बैंगलोर, तो बीच में क्या आपके बहुत सारे स्टेट्स लाई कर रहे हैं, पंजाब भी आ गया, हरियाणा भी आ गया, दिल्ली भी आ गया, राजस्थान हो गया, एमपी हो गया, महाराष्ट्र हो गया, तेलंगाना भी लाई कर सकता है, कर्नाटक भी हो गया, आंध्र प्रदेश भी हो गया। आपसे किसी एक स्टेट के बारे में कैरेक्टरिस्टिक्स दे दी जाएंगी कि भाई यहाँ पे क्या है ना, इस तरह की सॉइल होती है, इस तरह का वेजिटेशन होता है, या कोई फेमस चीज़ बता दी जाएगी। फिर आपसे पूछा जाएगा कि भाई, या फिर ये भी बताया जा सकता है कि भाई इसने इस एनएच नेशनल हाईवे के ऊपर फ्लाई किया है। तो भाई कौन सा नेशनल हाईवे यहाँ से गुजरता है, तो ये भी आप लोगों को याद में रखना पड़ेगा। चीज़ें वैसे इतनी ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, थोड़ा सा टाइम दे लो, अच्छे से पढ़ लो। मैंने आप लोगों को ज्योग्राफी का पूरा Indian Physical Geography अच्छे से पढ़ा दिया है, ठीक है। कल से हम लोग river system of India start करेंगे। रिवर सिस्टम ऑफ इंडिया में आपके टोटल चार लेक्चर्स होंगे। चार लेक्चर्स में हम पूरे के पूरा रिवर सिस्टम ऑफ इंडिया जो है अच्छे से कवर कर लेंगे, ठीक है। तो I hope ये लेक्चर्स आप लोगों को बेनिफिट कर रहे हैं। आप लोग इन्हें शेयर कीजिए अपने फ्रेंड सर्कल में, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, अलर्ट पे डाल दीजिए। रोज रात को नौ के करीब जो वीडियोज़ हैं वो अपलोड हो जाते हैं, ठीक है, डेली रहेंगे। आपके CDS और NDA से पहले पहले पूरा ज्योग्राफी कवर हो जाएगा। इंडिया के साथ साथ वर्ल्ड और फिजिकल ज्योग्राफी भी हम कवर करेंगे, सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे जो भी CDS, NDA, CAPF और मतलब इन सारे एग्जाम्स के लिए ज़रूरी है। तो share them, subscribe the channel, comment किया करिए भाई, बताया करिए कि क्या चीज़ें मेरी गलत हैं, क्या चीज़ें मेरी सही हैं, एंड फॉलो तो करना ही करना है भाई, ठीक है। तो सब जगह आपको अगर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है तो टेलीग्राम चैनल पे भी आप defense ustaad के नाम से सर्च कीजिए, आपको मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपको Instagram पे देखना है तो उसमें भी काफ़ी इन्फॉर्मेटिव पोस्ट रहती है हमारी, defense ustaad नाम से आपको Instagram पे भी मिल जाएगा, ठीक है। बाकी टेलीग्राम और Instagram से जुड़े रहिए, व्हाट्सएप चैनल से भी जुड़े रहिए, आपको कांस्टेंट अपडेट्स मिलती रहेंगी। हमारी जो भी एमसीक्यू शीट्स शेयर की जाती हैं, जो currentaffairs की शीट शेयर की जाती है, ये सारी की सारी आप लोगों को वहाँ पर टाइमली अवेलेबल रहती है प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। ओके मित्रों, Jai Hind to you all.